ऐसे भारते जनता पाटी तो हमेशा भरस्टाचार प्रिवारबात तोस्टी करन के खिलाप रहती हैं हम तो लालू जी के उस भरस्टाचार और उनके घोटालों के खिलाप भारते जनता पाटी हमेशा संगर्श करती रही है और आज भी हम अपने स्टेंड पे भारते जनता प कानून सब के लिए बड़ावड और कोई सत्ता का उपयोग या अपनी छमता का उपयोग अपने पड़िवार के लिए भरस्टाचार के जरिये अगर कोई कानून भीरोध काम करता है होटाले होते हैं या किसी भी विशह पर अगर कोई विशह आती है तो एजन्सिया उसपे जाज करती है काड़वाई करती है भारत की वह सब एजन्सिया जिसके विशेव में मुक्मांतश जी बता रहे हैं या RJD के लोग बताते नहीं. देश का कानून सब के लिए बड़ाबर है और कानून में हिसाब से जो दोसी यह उस पर करवाई करती है, ईस करवाई नहीं करती है यह कानून का भी सह है एजेंसियों का भी सह है लेकिन नितीज कुमार जी का यह आरोप की तंग किया जारा है यह बिल्कुन ही गलत है नितीज जी अपने खुद उस ब्यान को याद करें जादिव के लोग उस ब्यान को याद करें और जादिव के लोग जो लालू जी के खिलाफ कोट से लेके सरक तक लराई लरे उसको याद करें और उस समय के ब्यान को पढ़ें कोट में उन्होंने जो लालू जी के खिलाफ जो मुकदमे किये थे उसको पढ़ें ऐसे भारते जनता पाटी तो हमेशा भरस्टाचार प्रिवारवात तुस्टी कर परहती ही हैं हम तोँ लालू जी के उस ब्रस्टाचार और उनके घोटालों के खिलाब भारते-जनता-पार्टी हमेशा संगर्श करती रही है और आज भी हम अपने पर कानून करवाई करे भारते जंता पार्टी ऐसी मांग भी करती है और भारते जंता पार्टी इस तरह की नियत वी रखती है लोग जो कभी कहते हैं कि इस ज़्यादा और घोटालेवाज कोई नहीं नहीं और फिर कहें कि बेचाड़ा है तो या तुन नहीं चलेगा देखिए इस समय उस समय के आप सारे सारे भारतिय जनता पार्टी के बिहार विधान सभा में मंडल में उसके नर्ने को लोग देखे उस समय के जो भारते जनता पार्टी का नर्ने है जो भारते जनता पार्टी ने विधान मंडल में जो अपना समर्थन दिया था उसको लोग ठीक से पढ़े तो भारते जनता पार्टी के और देखे मनन कड़े भारते जनता पार्टी के निती उसमें बहुत असप बीच में मद्दान के और रिजल्ट के बीच के जो दो दिन था नितिश कुमार जी खुद कहते थे कि अजब हो रहा है दो दिन में लग रहा है कि 15 साल का रेकॉर्ड टूट रहा है लोग कहने लगे थे दो दिन बचा है अभी 25 दे दो नहीं गुंडा राज अस्थापित है और गुंडों को संरक्षन देने वाले अपराधियों को संरक्षन देने वाले दूसरे पर भाजपा पर आरोप कर रहे हैं तो खुद वह समझते हैं उनके कहने से उनका गुंडा राज अपराधियों का संरक्षन जो नितिश की सरकार दे रही ह उससे बढ़ी होने माले नहीं है कौन अप्राधियों को और गुंडों को समर्थन दे रहे हैं कौन ब्यार को अप्राधियों के और गुंडों के हवाले कि है यह सब लोग देख रहे हैं आप सब हम सब और दुनिया भी पहली घटना तो नहीं है अपने कारकरताओं की पिटाई तक करते हैं धक्का देते हैं अपमान करते हैं और यह उनके आम बात में आम बहबार में तो फिर उक्या बात करेंगे भारती इंता पाटी आज नरेंद्र मोधी जी के नेत्रित में चंद्रायन पे गई चंद्रमा पड़ गई चंद्रायन थिरी को अस्थापित कर दिया आज इनके नित्रुत में कानून का राज है आज देश में जो कानून की विवस्था जो भारत की सरकार के पास केंद्र की सरकार के पास है उस पर देखिए नरेंद्र मोधी जी के नित्रुत में केंद्र सरकार ने किस प्रकार से आतंक बादियों को नकसल बादियों को लगातार सीरियल बंबलास्ट करने वालों को देश द्रोहियों को देश के खिलाप कहीं भी कोई कदम उठाने वालों को आज देखिए देश ने भरस्टाचार करने वालों को घोटाला करने वालों को जनता से धोखा देने वालों को ऐसे लोगों पर जो केंद्र के जीम में जो काम है वह कितनी सफलता पड़बग कर रही है